असलाम अलेकुम नमश्कार सस्विया कालन कुछ इमनिंग मैं अर्जु कास्मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ओफ यू हमारे साथ हैं जी हरी मौन जी बहुत शुक्रिया सर क्या आप आप आए थैंक यू सो मच मैंने कहा कि आपका तिलक देख के मुझे याद आया लेकिन अच्छा लग रहा है तो मैं भी सोचा था कि अच्छा लगाओंगी क्योंकि रेट पेना वह तो अच्छा लगता उसके साथ हम बात करेंगे अजमेर शरीफी सर पहले राम मंदिर बन गया उसके ओपर एक हंगामा अच्छा बाबरी मस्जिद पे पर ग्यानवापी मस्जिद तो थी उसके बारे में हमने सुना अब अजमेर शरीफ बहुत नाम है अजमेर शरीफ पाकिस्तान से भी कई बार सुना है लोग जाते हैं अब वहाँ से शिव जी का मंदिर बताय जा रहा है ये सिलसला कहा जाकर कश्मीर के एक जाने बाने लीडर होते थे साफिद्दीन सोज उनका एक स्टेटमेंट था अर्जू जी उन्होंने कहा जोब ये मिटे ने उ और वो बाबरी काउंसल के मिंबर भी होते हैं उन्होंने बाबरी काउंसल में एक खाई और ये सिंपल वर्ड्स में कहा कि देखो तुमने हिंदुस्तान में बहुत कुस अचीव कर लिया है आपको पाकिस्तान मिल गया दो दो देश मिल गए मुसल्मानों को कहा दो देश मिल गए हिंदुस्तान में तुमने तीन लाख मस्जिदे बना ली तुम इतने ताकतवर हो कि तुम्हारे तुम जिस तरफ वोट डाल दो पलड़ा उस तरफ जाता है और सरकार बन जाती है तुमने चालीस हजार मंदिरों के उपर पस्जिदे बना रखी और हिंदू कुछ नहीं बोल रहा एक फूता हुआ सा धाचा है जिसे उसने डॉर्मेट कहा कि एक डॉर्मेट को आप उड़्दू में क्या कहते है मुझे नहीं बता बस वो वर्ड यूज किया कि वो जो पाइदान है वो पाइदान बच गया है और तुमने सारा सब कुछ कभजा लिया और तुमने दुनिया में और कोई कंट्री में ऐसा नहीं मिल सकता था जो इंडिय के तीन मंदर मांग रहें तीन मंदर दे दो उसके बाद मैं मुझे ऐसा लगता है कि हिंदू को जगाने का आरेसस का जो एजंडा है वो खतम हो जाएगा और उसके बाद हिंदू कभी बोलेगा नहीं वहां बैठे मॉलाना कहते तुम पाइदान की बात करते हो हम तो सुई क बगराबर जगहें नहीं देंगे और जो है हिंदू का वो भी छीन लेंगे यह मौलानाओं का उस बाबरी काउंसल की मीटिंग में डिसकेशन था अब आप सोचिए तो उन्होंने उठते वे कहा था कि तुमने उस पाइदान के चक्कर में इस हिंदू को जगा दिया है बात इसने एक हजार साल में या 1100 साल में 1200 साल में बनाई है और तुम से 1100-1200 साल का बदला लेगा और तुम कुछ नहीं कर पाऊ यह सैफुद्दीन सोज साहब का जो एक लब लुबाब उनका जो बाचीत का है वो मैंने आपको बताया जो 30-35 साल पहले बात की थी वो आज यहां पर आपको दिखाई दे रही है लोग इसे मानने को तैयार नहीं है लेकिन मैं कहता हूँ असलियत में मामला यही है कि के हमने सिर्फ तीन मंदर मांगे थे तीन मंदर अयोध्या काशी मतुरा विश्विंदू परिशत कहती है चालीस हजार मंदर हैं जिनके उपर आपने मस्जिदे बना रखी हैं वो आन रिकॉर्ड हैं सिर्फ तीन मंदर दे दो उसके बाद हम कभी कुछ नहीं मांगेगे लड़का था और वह यह बात 2019 की है जब यह फैसला आया था उस टाइम पर में वहां क्लास लेने गया वहा था तो वहां स्टूडेंट्स ने मिरसे पूछा अब यह नया नया डिसीजन आया था मुस्लिम स्टूडेंट्स भी थे हिंदू भी थे तो उसमें एक बहुत तरी एक लड़के ने बच्चों ने मिरसे पुछा था इसका सॉल्यूशन क्या है मैंने का देखो यार जब लड़ाई हो रही होते हैं तो कोई सॉल्यूशन नहीं होता कहीं ना कहीं अगर बहुत कुछ है तो एक आदा कुछ देने में कोई बुराई नहीं है आयोद्या काशी मत काशी मतुरा और काशी मतुरा और अयोध्या हैं तो अगर देवी दिया जाए तो भाई चारे का एक्जामपल हो कि मुझे याद है आज भी उस बच्चे की जो नजरें थी एक बड़े तीकी नजरों के साथ और तीकी भाशा में कहा किसा बुर्स बुत परस्ती के तो एक इ प्स कि तय्यारी करने आया हुआ है मैंने को प्रता फिर तो इसक का सोलिशन कभी ने निकलेगा एक क्योंकी कोई सलुशन बचा नहीं इसका क्योंकि एक पक्ष आपसे कह रहा है हम कॉंप्रमाइज करने के लिए तैयार है जो हमारी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस के मंदिर वो दे दो और यह माइंड सेट अगर उस स्टूडेंट का है तो यह माइंड सेट हिंदुस्तान में से रहने वाले इंपक्त पाकिस्तान बंगलादेश में रहने वाले हर मुसल्मान का भी तो है वह यहीं तो कह रहा है कि भाई हम बुद्ध परस्ती के लिए एक इंच जगहें नहीं दे सकते यह इशू है यह माइंड सेट की लडाई है और प्रॉब्लम अब यहीं आई है और दूसरी बात यह माइंड सेट खतम नहीं हुआ है मैं बार बार अलग लग चैनल्स पर कह रहा हूं कि असलियत में हिंदुस्तान के अंदर जो मुसल्मान बचे थे यह वो लोग थे जिन्ह उने असलियत में पाकिस्तान का सपना देखा था पाकिस्तान का सपना लाहौर कराची इसलामाबाद पेशावर रावल पिंडी मुलतान में नहीं देखा गया था पाकिस्तान का सपना ढाका में नहीं देखा गया था पाकिस्तान का सपना असलियत में देखा गया था अलीग पाकिस्तान बनाया है जो कभी हो यह करते थे कि पाकिस्तान शुक्त सबस्तान में लोगों के साथ पाकिस्तान की बात ही नहीं हो रही थी 1937 में आपके पाकिस्तान में इलेक्शन्स हुए थे उन 37 के इलेक्शन्स को अगर आप उठा कर देखेंगे तो मुस्लिम लीग को एक वोट में मिलता था वहाँ पे कॉंग्रेस की या पीसेंट वो मतलब क्रिशक परजा पार्टी या वो क्या नाम है वो क्या कहते हैं गुलाम एहमद संतिंग उस लीडर से उनकी वहाँ पर सरकारे बनती थी सिंद में पंजाब में मुलतान में और खैबर इन दोनों में जा जाके कैम्पेइन किया है कि आप मुस्लिम लीग को वोट दो और इन्हें उम्मीद थी कि पूरे का पूरा पंजाब हरियाना उत्तर प्रदेश हिमाचल उत्राखंड जम्मू कश्मीर बिहार से लेकर बंगाल तक सब कुछ पाकिस्तान में होगा लेकिने ऐसा हुआ नहीं यह प्राब्लम थी अब हुआ कि अंदर अब हुआ है अच्छा उसमें समझे वहां पर क्या हुआ कि इन यह पाकिस्तान में बचा लिया वर्ना अगर हिंदोस्तान से जाने वाले मुसलमान सारे अंटर कर गए होते हैं तो आपके पाकिस्तान में, पैर रखने की जगयें नई होती अभी जो आप 25 करोड़ हो इंडिया के 20 करोड़ और मिल जाते तो 45-50 करोड़ होते कहां से खेलाते आप औरना बांगलादेश के अंदर भी इतन यह था टोटल मिलाके और इंडिया के अंदर मामला अलग होता लेकिन आपके हैं लेकिन नहरू और गांधी को वह मामला था इमोशनल होके सबसे पहले तो वह रह लिए जी हाँ प्रोटेक्शन भी मिल गई 1954 में कानून बनाया वक्फ एक्ट देखो प्लैनिंग कितनी जबरतस्त है वक्फ एक्ट प्लैनिंग करके वक्फ एक्ट बनवाया कि हमारी जितनी प्रोपेटीज मुसल्मानों की हैं वो वक्फ की प्रोपेटी हो गई लडाई को समझेगा आप यहां वो वक्फ की प्रोपेट से के असलियत में वाक्फ प्रोपरिटीज असलियत में हिंदुस्तान की जमीनों पर कबजा करकर के लैंड जिहाद का मामला था हमारे मंदिरों से लेकर हर जगाओं पर कबजा कर लिया गए अब प्रॉब्लम यह आई 2014 से पहले जितनी भी गौर्मेंट्स थी वो मुसल्मानों के सामने जुकती थी उनकी बाते मानती थी मना लेती थी और मुसल्मान जरा सी दंकी देते थे तो वह गबरा जाती थी यह सरकार मुसल्मानों से गबराती नहीं है वोट नहीं देते कोई बात नहीं क्योंकि मुसल्मानों नहीं से कह कह के पका दिया कि हम बीजेपी को वोट नहीं देंगे, हम बीजेपी को वोट नहीं देंगे, तो बीजेपी कहती है, अब हमें तुम्हारे वोट चाहिए भी नहीं, अब जब बीजेपी वोट ही नहीं दे सकते, मुझे तो ऐसा लगता है, कि मुसल्मानों ने अपने हाथ काट लिए, कि हिंदू कहता थी, कि मुसल्म किसा अजमेर शरीफ का तो बहुत नाम है जैसे आप ये तो नहीं कह सकते ना कि बाबरी मस्दिद के तरह खाली पड़ा हुआ है अजमेर शरीफ की बात ये है अजमेर शरीफ के जो चिष्टी है ना इन्होंने जो हिंदूओं के साथ कांड कर रखे हैं अगर वो सारे के सारे बाहर आ गए तो सच्ची बता रहा हूं मैं सारा मामला सही हो जाएगा यह जो खादिम है ना आपको 1992 अजमेर शरीफ का स्केंडल पता नहीं होगा तो सुनो अजमेर के जो चिष्टी थे इन चिष्टियों में से खादिम जो थे इन खादिम का पॉलिटिकल डॉमिनेंस बहुत जबरदस था इनके लड़कों ने अच्छे घरों की जो अमीर घरों की हिंदू लड़कियां थी बड़े-बड़े स्कूलों में पढ़ने वाल कीची बिना कपडों के और उन्हें ब्लैक मेल किया और उसको यह कहा के कल अपनी भावी को लेके आई यो और ऐसे ऐसे करके एक के साथ दूसरी दूसरी के साथ तीसरी एक हजार हिंदू लेडीज जो एलीट क्लास की थी जिनके बाप या भाई या घरों के अंदर बड़े- शॉप्स होती थी उनके पास बेचनी चुरू कर दी थी पांच-पांच रुपे में इन बलड़कियों की जो फोटोग्रैप्स थी वो निलाम करवा दी कई थी दो दो रुपे के अंदर उसे कहते अजमेर सेक्स स्केंडल और किसने किया अजमेर के खादिमों ने किया और सा इसको ब्लैकमेल करके उसकी भाबी को उसकी मा को उसकी बहन को उसकी पडोसन को अडोसन को सबको एक हजार लड़कियां उससे भी ज़्यादा जो रिकॉड पता लगे वो एक हजार थे जिनकी फोटोग्राफ दिख रही थी और यह इतना बड़ा स्केंडल था इन खादिमो देगा उसके बाद एक मूवी बन नीदी अजमेर तरगा के वह 1992 स्कैंडल के ऊपर मूवी बनाने वाले को गुशने नहीं दिया और उसके बाद सोचकर देखिए अभी एक बंदा पकड़ा गया था वह बंदा रहा हो गया मतलब वह सेक्स केंडल का किंग पिंज का बहुत करीबी और वही में था वह घूम रहे सड़कों के उपर के क्या उखाड लिया मेरा क्या उखाड लिया मेरा ठीक है अब उसके बाद आ जाओ नुपर शर्मा वाले केस में क्या वह था नुपर शर्मा वाले केस के अंदर हुआ ये के सारे हिंदुस्तान के अंदर कलेश और रखा था चलो जी हो गया कोई बात नहीं यही खादिम जो हिंदु मुसल्मान भाई है है कि सर्तन से जुदा के नारे लगा रहे हैं है बदेव सरतन से जुदा के नारे लगाएगा हंदु को कर Origini करने की ब Kings करेंका और उन्हें तो यह कहता है कि जो नुपर माइनीचिए नहीं कहनदान में सी कि जो नुपर शर्मा का सर काट कलम करके लाएगा मैं उसे एक करोट रुपे इनाम दूंगा सल्मान चिश्टी था उसका नाम और हिंदूों के नफरत के जो बयान इनके खादिमों के आते हैं वो कम है क्या और फिर उम्मीद करते के ना ना हिंदू ऐसा कुछ ना करें अब सोच कर देखो हुआ क्या है यह चीज़ आपको समझ में आगए यह कि मतलब नफरत इन लोगों के दिमाग में कितनी वरी जबके अजमेर शरीफ में मैक्सिमम जाने वाले हिंदू होते थे मैक्सिमम हिंदू होते थे दरगा पे जाने वाले अब वो छोड़ दिया उन्होंने और जो जाबी रहा होता हम दोग उसको इतनी सोशल शेविंग करते हैं को जाई नहीं पाता अब उसके बाद नेक्स पार्ट क्या है अब यह हिंदूओं से नफरत हो गई है तो यह आपको दिखाई दे गया होगा इन मौलानाओं के अंदर मतलब सोचकर देखिए मौलाना खड़े होके अपने अपने जलसे होते हैं उसमें क्या कहते हैं पाकिस्तान के 25 करोड़ बंगलादेश के 20 करोड़ और इंडिया के 20 करोड़ तीनों मिलके हिंदूओं को बिल्कुल जड़ से खतम कर देंगे तो अभी रोक्यों रहे हो कर लो प्रॉब्लम यह ही आ रही है 19 इसमें आपने दिया होगा आपके आपके आइडियो से यह नहीं है प्रोटेस्ट के अंदर क्या हुआ आर्जू जी शाहिन बाग के प्रोटेस्ट के अंदर सबसे में किया गया कि कहते हैं इंडियां कॉंस्टिटीशन के अकॉरडिंग यह शोर मचाया हमने का ठीक है भई Constitution के चलेगा हमने अब अपने मामले लड़ाई जगडे की जगए कोड में जाके फैसला सुना रहा है कि जी उसका सर्वे कर लो सर्वे में भी अब्जेक्शन है वही सर्वे में किस चीज़ का अब्जेक्शन है यह तो बता दो लेकिन सर्वे में अब्जेक्शन है क्यों अब्जेक्शन है क्योंकि असलियत में जिस अजमेर शरीफ की बात कर रहे हैं आप वो पहले शिव मंदिर होता था यह रिकॉर्ड्स मिले हैं और यह अजमेर शरीफ जो है जहांपर दरगा देंगा जया शुक्ति ही रज़ह का दच्वाम की यहां जितने चभार ने कि इस राधने कर्क façon करें इसे दिरल्गार की सफिराएं के moments यहां जो कहाएं इस दिदोक्त विस्टींदरी हो इसे नतुम मिद्रेया का ददरिशन रफ गहीतime किंगे अब क्या करेंगा अदालत के जरी होकुम लेकर इसको भी डिमॉलिश किया जाएगा जैसे वाबरी मस्जिद को किया था आर्जू जी अब केस यही तो है हम यही तो पूछ रहे हैं अभी तो हम यह सर्वे देख रहे हैं कि कौन कौन सी मस्जिद के नीचे हमारा मंदिर दबा हुआ है वो बता दो कोड में जाके मुकदमा है को डिसाइड कर रहा है सर्वे का फूरी धबराना कासा आपकी यह न मस्जेट तीक है मतलब मुसल्मानों की है वो दरगा ठी या हमें कोई दिकत नी है सर्वेक के सिर्ब ये पता कर रहे हैं कि कहीं इसके नीचे कोई मंदर तो नहीं था इतने में डरगे हैं अगर सर लोग ये भी कह रहे हैं सारा मामला यह सारे हिंदू को नफरत की नजर से ना देख रहे होते काफिर और वाजिबुल कतल ना कर रहे होते तो एक पंगा थाई भी ऐसे तो नहीं चलेगा सर बहुत से लोग यह भी कह रहे हैं कि हिंदूस्तान जो यह वह पाकिस्तान के नक्षे कदम पे चल रहा है और अब हिंदूस्तान वही कर रहा है जो पहले पाकिस्तान करता रहा है अपने मैनौरिटी के साथ तो पाकिस्तान को खुश होना चाहिए हम भी आपके जैसे बन रहे हैं नहीं हम खुश नहीं क्या आप अमारी जैसे मत बने हमने घलत किया क्या पाकिस्तान की तरफ से एक बार भी बांगलादेश के अंदर मरने वाले हिंदू के बावरे में अग्यार पाकिस्तान की तरहें बना और हिंदू को खटम किया एक बार भी किसी ने दुख जताया कि मंगलादेश के अंदर जो हिंदू को मारा जा रहा है पाकिस्तान की तरफ से हम उसको एक तरीका कर नडैंनेशन लेटर लिखकर भेज रहे हैं यह मामला सारा मुसलमानों के मामले में तो आया क्योंकि हिंद। इसलिए प्रॉब्लम दिखाई दे रीया कि thatísब इतनी चीनता थी तो बांगलादेश मी आपसे कई मामलों में आके था और आपनों भी डिसकस करते थे कि बांगला देश पाकिस्तान किसे अ कितना आपने निकल गया उसलिए है वह को धूंब मर रहा है।। मतलब आप सोच कर देगी आर्जुजी जैपुर के अदर मंदिर की जो आगे एक छत्री से बनी हुई थी उसके उपर हरी पट्टी लपेट के कहते हैं यह मजार है और हम लड़ेंगे अकर तुमने उतार तो हम तो यह मजार मानेंगे यह बदमाशी हम जेलते रहें कब तक तो यह वक्त वोड के नाम पर हमारी पार्लेमेंट से लेकर आधी दिल्ली पर दावा ठोक दें हमारे मंदिरों पर दावा ठोक दें तब ठीक है कि मैंने विए होता है तो क्या वह माइनियोरीटी अभी यह रहें अच्छा उसके बाद मैं पूछनू कि कागस दिखा दें कि मैंने कह दिखांगा मैंने कह दिये तो मान ले वरना लड़ाई हो जाएगी आर्जू जी 72 साल से हम इसी डर में थे लड़ाई रहन दो अब हमारे इंदू कह रहे हैं भाई लड़ो लड़ो नहीं सार इसका कोई पीसफुली कोई इसका हल होना चाहिए लड़ो जो है वो पि 30 आराध्य हैं उनकी जमीने चुड़ने को त्यार हैं और वक्त मोर्ड कोई नई जमीन क्लेम नएं करेगा है और जो पागज वाली जमीने संक वो मानेंगे वरना नहीं मानेंगे को जमीन सिरो वाली हो उत बनी करेंगा के यहाँ तक की जो आयते आपके कुरान में भी लिखी हुई है जो ये कह रही है कि भाई हिंदू काफिर है और उसे मार दो ठीक है तो वो ये कहेंगे हम खुडा सा उनको वो करेंगे जहें मौलाना साब हमारे साजीत रशीदी जी कह रहे थे या फिर यूँ कहें कि हिंदू के साथ प्यार वाला विभार करेंगे हमारे उपर ऐसान नहीं चाहिए अब मौलाना कहें अजय यह बताओ ना यहां पर अजमेर शरीप की सीडियों के उपर खड़े होके कहो सरतन से जुदा सरतन से जुदा और हिंदू कुछ बोले ही ना यह क की बातचीत करने के अंदास से लग रहा है इलकुल जिस टाइम पर आर्जू जी कनहिया लाल तेली की गर्दन वीडियो बनाते रहे काटी गई न स्पाइन चिलिंग इफेक्ट यह था मेरे उपर और मेरे जैसे हजारों लोगों लाग क्रोड़ों के उपर यह था भाई पूर रहो और मैंने अपने पास से चितने मुसल्मान ते सबको बगा दिया था एक एक करके दो महीने के अंदर अच्छा बिटाबाद में देखेंगे काम कम है जाओ नमस्त और यह मेरा मेरा नहीं उसके बाद नजाने कितनों से ऐसे मिला हूं कि यार कब कौन मेरी एक पोस सुनो तो सभी अभी तक चल रहा था ना वो कॉंग्रेस गवर्मेंट में हम जैसों को दर्द बयान करने तक की पर्मीशन नहीं थी अब नहीं चलेगा अब अगर मेरी कोई गर्दन काटेगा या मुझे हिंदू की गर्दन कटती भी दिखाई देगी एक बात नहीं हर सुच साफ जी पांगलादेश के एते हिंदू मारे जा रहे हैं हमारे यहां पर एक मुसल्मान और एक मुलाना ने खड़ें होके यह कहा हूं कि ऑ नहीं मिð हम यह फ्य विर ऑखुर्ण कोई कि अगर इसकी पढ़ाई लिए उसको ये सोच दिए तो दो अगर ंडी लेवल का बन्दा यह कह रहा हो तो इसका मतलब यह है जिसका काम हिंदूों से चल रहा हो उसका मतलब यह है कि वो हमारा सगा नहीं है तो अनपर जिसे एक मौलाना नहीं बढ़का वो अमारा सब्सक्रा कहां से हो जाएगा और रही बात देखो लड़ने की आजर बात बता हूं मैं वही वाली बात है आपनी इतना कोने में लगा दिया इतना कोने में लगा दिया कि हिंदूज और लेफ्ट विद मोच वाइब आप वक्ष वोड एक बात मेरी प्रोपरटी के करें वक्त बोड की है और हम कोड भी ना जा सकते हैं ठीक है या सकते हैं यह नहीं सूपर मतलब सूपर कॉंस्टिटीशन हो गया वक्त बोड तो और उसके उपर जरा सा अगर डिसकेशन हो रहे तो दंगे बढ़क जाएंगे अब तो फिर सरकार भी कहारी बढ़का के देख ल देश को इन मनदाजारे करने का टाइम आ चुका है और थोड़े दिन रुप जाओ कोई बड़ी बात नहीं है भारत सरकार कुछ ऐसा दाव ठोकती नजर आए कि बंगलादेश को समझ में आ जाए क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि हमें इतना कॉर्णर किया गया इतना कॉर्ण किया गया कि अब हमारी सर्वाइबल के उपर कुष्चन आ रहा है और उससे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि बंगलादेश के इंदर जिस तरीके से वो वीडियो आ रही है हिंदूों को मरते हुए हम लोग देख रही है वो चुरियां मामारे को हमारी घर्दन पर चलती नजर नजर आ रही है वो भीड जो लट लेके घूम रही है और वो यह कह रही है कि हिंदू को घेरो और उसकी खाल उतार दो वो नारे मुझे अपने लिए नजर आ रही है कि मेरे उपर लगाई जाएंगे यह प्रॉब्लम आ रही है अर्जूरी नहीं आप बिलकुल ठीक कहने औ आपका दर्ड बिलकुल आपकी बात करने से जलक रहा है और मुझे बहुत अफसोस है एस अंसल्म मुझे बहुत इस चीज के अपर शर्मिनदगी है कि मुस्ल्मान किस तरह की खरते रहे हैं और अभी तक कर रहे हैं और अपने अनी терूना किरा है है बिलकूल और मॉलाना आ तेंग